दोस्तो मार्क रोवर ने कुछ ऐसा किया जिसे देखने के बाद आपके भी रॉंग्टे खड़े हो जाएंगे और उन्होंने मरी हुई मचलियों का पेस्ट तयार किया और उस पेस्ट को एक प्लास्टिक बैग में बर लिया जिसके बाद वह पानी में एक पिंजना डाल देते हैं और खुद उस पिंजने के अंदर खड़े हो जाते हैं ताकि कोई सार्क उन पर अटेक न करते और वह इस प्लास्टिक बैग को इस पानी के अंदर पोड़ देते हैं जिसके बाद सभी सार्क खुन की तरफ आकर से तोकर यापर आ जाती है मार्क रोवर पंजरे के अंदर थे इसलिए सार्क ने उनसे कुछ नहीं कहा लेकिन जब मार्क रोवर पंजरे को खुलते हैं तो सभी सार्क मार्क रोवर को पीछे से गिर लेती है परन्तु मार्क रोबर जैसे तैसे करके इन सार्क मचलियों से बचकर इस पानी से निकल जाते हैं